जय माता दी दोस्तों, हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे अपरा एकादशी का व्रत साल 2025 में कब रखा जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे कि अपरा एकादशी के व्रत का पारण किस समय किया जाएगा और इसकी पूजा विधि क्या रहेगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को अपरा एकादशी का व्रत रखा जाता है। एकादशी तिथि के दिन भगवान विष्णु जी की पूजा का विधान है। मान्यता के अनुसार इस विशेष दिन पर व्रत का पालन करने से और भगवान विष्णु जी की उपासना करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है और सभी दुख दूर हो जाते हैं। दोस्तों, अपार शब्द का अर्थ है असीमित, यानी कि अपरा एकादशी का व्रत करने वालों को असीमित सुख और धन की प्राप्ति होती है। इसी कारण इस एकादशी को अपरा एकादशी कहते हैं। इतना ही नहीं, अपरा एकादशी समस्त पापों से मुक्ति दिलाने वाली एकादशी भी मानी गई है। जो व्यक्ति अपरा एकादशी के व्रत का पालन करता है उसे मृत्यु के उपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो चलिए जान लेते हैं कि अपरा एकादशी की पूजा विधि क्या रहेगी। दोस्तों, अपरा एकादशी के दिन व्रती को प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। हो सके तो इस दिन पीले रंग के वस्त्र धारण करें, क्योंकि पीला रंग भगवान विष्णु जी को अति प्रिय है। इसके बाद घर के मंदिर की साफ सफाई करके एक लकड़ी की चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर भगवान विष्णु जी की मूर्ति या फोटो स्थापित कर दें। उन्हें गंगा जल से स्नान कराएं, पीले फूल माला आदि चढ़ाएं, फल धूप दीप जलाएं, पंचामृत और पंजीरी का भोग अर्पित करें। साथ में तुलसी दल शामिल अवश्य करें। इसके बाद आप अपरा एकादशी की व्रत कथा पढ़ें। अब आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। दोस्तों, एकादशी के दिन रात्रि जागरण अवश्य करें। फिर अगले दिन सुबह यानी द्वादशी को पुनः स्नान करके विष्णु जी की पूजा करके किसी ब्राह्मण को दान दक्षिणा देने के बाद एकादशी के व्रत का पारण करें। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2025 में अपरा एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि अपरा एकादशी का व्रत 23 मई 2025 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा और एकादशी तिथि की शुरुआत 23 मई 2025 की प्रातःकाल एक बजकर बारह मिनट पर हो जाएगी और एकादशी तिथि की समाप्ति 23 मई 2025 की रात को दस बजकर उनतीस मिनट पर होगी।
दोस्तों, अपरा एकादशी के व्रत का पारण 24 मई 2025 की सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा और पारण के दिन द्वादशी समाप्त होने का समय 24 मई 2025 को शाम सात बजकर बीस मिनट पर रहेगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।